कहाँ एक्सीडेंट हुआ?
घर में मेरे घर में हुआ है।
कैसे मरी? खाना बनाते हुए? आपके घर में या डॉटर इन लॉ के अलावा ननद मरी है कभी खाना बनाते हुए? उसी किया, गाँव वाला किया और आप मार कर लेबर का काम कर रहे हैं।
पड़ोस
हम तो ऑर्डर करेंगे ही आज। घर में कोई आपकी माँ, आपके पिताजी, आपकी बहन, आपका नौकर कोई था?
हाँ।
तो जी हाँ दोस्तों, बहुत दिनों के बाद आज मालती चौहान और विष्णु राज के विवाद को लेकर एक बहुत बड़ा फैसला कोर्ट के जज साहब ने दे दिया है। इस वीडियो के शुरुआती क्लिप में जैसा कि आप लोगों ने सुन ही चुके होंगे कि कोर्ट में आज जज साहब मालती चौहान और विष्णु राज के केस की सुनवाई में बैठे हुए हैं। उनका कहना है कि मालती चौहान के साथ जो कुछ भी हुआ है वह कहीं से भी नहीं लगता कि वह लड़की खुद से ऐसा की है। इसके पीछे ज़रूर उसके घर वाले या फिर कोई अन्य जिम्मेवार होंगे। इस बात की जब तक पुष्टि नहीं हो जाती है कि उस लड़की का असली दोषी कौन है, तब तक मैं इस केस को लंबा खींचने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, कोर्ट में जज साहब यह मानने को तैयार ही नहीं है कि यह एक एक्सीडेंट है। जज साहब का कहना है कि ज़रूर इसमें किसी की साजिश है, या तो उसका पति इसमें जिम्मेवार है या फिर कोई बाहर का व्यक्ति है जो उसके साथ ऐसा कुछ किया है। दोस्तों, मालती चौहान के साथ जो कुछ भी हुआ है वह वाकई गलत हुआ है। विष्णुराज के वकील अपना पक्ष लेते हुए कई सबूत कोर्ट में जज साहब को प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जज साहब उनके सबूत को मानने को तैयार ही नहीं है, क्योंकि जिस तरीके की उन्होंने घटना को अंजाम दिया है वह कहीं से भी झूठा सबूत सही नहीं लगता है। दोस्तों, आज कोर्ट में जज साहब ने मालती चौहान और विष्णु राज पर पहली बार सुनवाई पर बैठे हुए हैं। उनका कहना है कि इस तरीके की घटना को अगर हम लोग होने दें तो ऐसी घटना हर रोज आन देखने को मिलेगी और हर रोज ऐसी घटना को अंजाम दिया जाएगा। एक बीबी से मन भर जा रहा है तो दूसरी बीबी पर उसकी नजर चली जा रही है। ऐसे हजारों हमारे देश में नवयुवक हैं जो अपनी ही पत्नी को उसके साथ ऐसा कुछ कर देते हैं। बाल बच्चा होने की भी बावजूद उसकी चिंता नहीं करते हैं और उसके साथ गलत कर बैठते हैं। इसीलिए कोर्ट में जज साहब का कहना है कि विष्णु राज इसका असली दोषी हो या फिर कोई और हो, उसका जब तक पता नहीं चल जाता, उसको जब तक सजा नहीं मिल जाता, तब तक इसकी फाइल बंद नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, जज साहब की इस तरीके की बात सुनकर अगर आप लोग भी मालती चौहान को इंसाफ दिलाने के लिए अपनी आवाज उठाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट में मालती चौहान को इंसाफ मिले जरूर लिखिएगा। केवल मेरे ही वीडियो के नीचे नहीं बल्कि मालती चौहान से जुड़े हर एक वीडियो पर आप लोग कमेंट कीजिए, तभी जाकर उनकी इंसाफ की मांगे उठ पाएंगी। वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।